Hello students, welcome back to Hindi mirror channel. सभी स्टूडेंट्स का हिंदी मिरर पर फिर से स्वागत है। अभी जो कंटेंट लेकर आए हैं आपका बी ए डी यानी कि आपका एजुकेशंस का पेपर है और ये पेपर जो हम लेकर आए हैं सेकंड ईयर के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए लेकर आए हैं। पेपर फर्स्ट है और पेपर का नाम है शिक्षा और मानव विकास, एजुकेशन एंड ह्यूमन डेवलपमेंट। तो मुझे लगता है सभी स्टूडेंट्स को इसकी रिक्वायर थी। चलिए बने रहिए हिंदी मिरर के साथ। सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकन हिट नहीं किया तो कर दीजिए। और वीडियो शुरू हो चुकी है तो वीडियो शुरू होने के साथ साथ एक लाइक तो बनता है, कर दीजिए और शेयर कर दीजिए सभी स्टूडेंट्स को, क्योंकि आप शेयर करते हैं तो कहीं ना कहीं किसी के करते हैं और शेयर करने से एक दूसरे का हमें लगता है कि हम एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं और एक दूसरे का ख्याल रखते हैं। तो पेपर का नाम हमने आपको बता ही दिया है। चलिए आपको बता देते हैं कितनी यूनिट आपकी इस पेपर में जाने वाली हैं। पेपर में यूनिट काफ़ी हैं, ट्वेंटी टू यूनिट है। तो थोड़ा जल्दी हम भी करेंगे और थोड़ा आप भी जल्दी समझने की कोशिश करना कि यूनिट बहुत ज़्यादा है, वीडियो लेंदी ना हो, इस बात का ख्याल रखेंगे। चलिए बता देते हैं आपकी जो फर्स्ट यूनिट है, फर्स्ट यूनिट में आपका मनोविज्ञान ऐतिहासिक पृष्ठभूमि में इसका शिक्षा के संबंध। मैं सोच रही हूँ कि मैं आपको यहीं पर कुछ यूनिट का मैं यहीं पर बता दूँगी, कुछ यूनिट का जहाँ पर यहाँ पर कंटेंट नहीं होगा उस यूनिट के लिए हम अंदर जाएँगे और तब उसके बारे में आपको एक्सप्लेन करेंगे। लेकिन फर्स्ट यूनिट में मुझे लगता है हमें अंदर से कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, यही मैं आपको टॉपिक बता देती हूँ, फिर अंदर से आप पढ़ लीजिएगा। मनोविज्ञान क्या है, इसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, इसका अर्थ ज़रूर पढ़ लीजिए और इसका संबंध शिक्षा के साथ मनोविज्ञान का किस प्रकार का संबंध है और अंतर भी पढ़ लीजिए, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। यहाँ से आपका 99 क्या 100% मैं कहती हूँ क्वेश्चन ज़रूर बनेगा। अब आ गए हैं दूसरी यूनिट पर शिक्षा मनोविज्ञान। यहाँ था सिर्फ मनोविज्ञान, यहाँ पर है शिक्षा मनोविज्ञान, तो इसका भी अर्थ तथा क्षेत्र पढ़ लीजिए। शिक्षा मनोविज्ञान की क्या विधियाँ हैं ये भी पढ़ लीजिए। ये तीन यूनिट तो बहुत अच्छे से पढ़ लीजिए, तीन यूनिट भी आपने कवर कर ली तो इसका मतलब आपका 25% आराम से पेपर निकल कर जाएगा। आगे आते हैं मानव बुद्धि व विकास अवस्थाएं, ये भी अगर आप पढ़ें तो ठीक है, नहीं तो शैशवावस्था में शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक तथा सामाजिक विकास पढ़ लीजिए। बाल्यावस्था में शारीरिक, ये दोनों के टॉपिक ज़रूर पढ़ लीजिएगा। किशोर अवस्था बहुत ही इम्पोर्टेंट है, तो ये तीनों ही टॉपिक आपको बहुत अच्छे से पढ़ने होंगे क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन आपका बनेगा।
सीखने के क्या सिद्धांत है, इसको पढ़ लीजिएगा। इसके बाद आते हैं यहाँ पर बुद्धि, बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ये आपका 99 परसेंट बनेगा। बुद्धि क्या है, इसका क्या अर्थ है, इसकी परिभाषाएँ पढ़ लीजिए। बुद्धि मापने के क्या साथ क्या क्या होते हैं, मापन, ये भी आपको पढ़ना पड़ेगा। फिर बुद्धि के क्या सिद्धांत हैं, फिर यहाँ पर व्यक्तित्व पर हम आ चुके हैं। व्यक्तित्व में आपको व्यक्तित्व की अवधारणा, विकास और इसके निर्धारक तत्व कौन कौन से हैं, ये पढ़ना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। फिर आते हैं व्यक्तित्व के सिद्धांत, ठीक है, ये आप पढ़ना चाहे पढ़ लें, लेकिन इतना ये तो ज़रूर पढ़ लीजिएगा। फिर यहाँ पर वर्णनात्मक सांख्यिकी और केंद्रीय प्रवृत्ति के मापक बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने जो प्रीवियस के क्वेश्चन पेपर अपलोड किए थे वहाँ पर ये क्वेश्चंस आपका कई बार बना था। आगे आ चुके हैं यहाँ पर आपके ट्वेंटी वन यूनिट में। ट्वेंटी वन में आप विचरणशीलता का मापक पढ़ लीजिए। यहाँ पर चतुर्थांक विचलन एवं परामाप विचलन, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये वाला विचलन आपका, ठीक है। सहसंबंध पढ़ लीजिए, इसका अर्थ क्या है, और अंतर सहसंबंध गुणांक का परिकलन। लेकिन अगर आप इतना भी नहीं पढ़ने पढ़ना पाए तो फिर सहसंबंध का अर्थ और प्रकार जरूर पढ़ लीजिएगा, इतना तो ज़रूरी कर लीजिएगा। चलिए, इतना तो थोड़ा मुझे लगता है काफ़ी स्टूडेंट्स का कवर हो गया होगा। अब आगे थोड़ा सा अंदर देख लेते हैं। फर्स्ट यूनिट में तो मुझे लगता है देखने की हमें ज़रूरत नहीं है। चलते हैं हम आपकी सेकंड यूनिट की तरफ। सेकंड और थर्ड यूनिट में कंटेंट को देखने की इतनी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो मैंने ऊपर ही बहुत अच्छे से आपको बता दिया है कि आपको देखना अंदर ऐसा कुछ नहीं है जो मैंने ऊपर ना बताया। शिक्षा का अर्थ, मनोविज्ञान का अर्थ, इन दोनों का संबंध, ठीक है, यहाँ पर आप पढ़ सकते हो। चलिए आगे चलते हैं, थर्ड यूनिट में देख लेते हैं क्या है थर्ड यूनिट में, क्योंकि ट्वेंटी टू यूनिट है तो मुझे लगता है फिर इतनी देर से अगर हम बहुत आसानी से बताते रहेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। अब यहाँ पर आपको क्या पढ़ना है, जैसे कि मैंने आपको बताया था, अंतर्निरीक्षण विधि, आत्मगत परीक्षण विधि और सह संबंधात्मक विधि जरूर पढ़ लीजिएगा। आगे चलते हैं फोर्थ यूनिट पर। फोर्थ यूनिट में हम देखते हैं क्या टॉपिक आपके निकल कर आ सकते हैं। फोर्थ यूनिट में देख लीजिए बुद्धि का अर्थ, विकास का अर्थ, बुद्धि विकास में विशेषताएं, ये जरूर पढ़ लीजिएगा, विकास की विशेषताएं, ठीक है। और बस इतने ही तीन टॉपिक जरूर कर लीजिए, विकास का अर्थ और विकास एक यहाँ पर ये है ना, बुद्धि है विकास का अंत, इसे चाहे पढ़ना पढ़ना चाहो पढ़ लेना, लेकिन बुद्धि का अर्थ, विकास का अर्थ, विकास की विशेषताएं जरूर पढ़ लीजिएगा, तीन टॉपिक जरूर पढ़ लीजिएगा। चलते हैं नेक्स्ट यूनिट पर। नेक्स्ट यूनिट हम देख लेते हैं आपकी क्या बन रही है।
नेक्स्ट यूनिट में हम आ चुके हैं फिफ्थ यूनिट पर। मानव विकास की अवस्था, ये इम्पोर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट यहाँ से क्वेश्चंस बनेंगे और मुझे लगता है यहाँ जो दो से तीन आपके क्वेश्चंस निकल कर आएँगे। ठीक है, चलिए मानव विकास की कौन कौन सी अवस्थाएँ हैं और अवस्थाओं की विशेषताएँ, पूर्व बाल्यावस्था, उत्तर बाल्यावस्था, किशोर अवस्था, इन सबको बहुत ध्यान से पढ़िए, हंड्रेड परसेंट यहाँ से क्वेश्चंस ज़रूर बनेगा। इनके विकासात्मक कार्य आप पढ़ना चाहे पढ़ लीजिए, लेकिन ये ऊपर की जो विशेषताएँ हैं और अवस्थाएँ हैं ये ज़रूर पढ़ लीजिएगा। चलते हैं आगे, आपकी सिक्स यूनिट पर फिफ्थ हो चुकी हैं, सिक्स पर हम आ गए हैं। सिक्स में शैशवावस्था, शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक और सामाजिक। अब यहाँ पर देखिए शारीरिक भी दिया है, मानसिक अब ये नहीं कह सकते कि इसमें से कौन सा पूछा जाए, हो सकता है सारा ही पूछ ले चारों के चारों, तो चारों को ही एक बार गो थ्रू जरूर कर लीजिएगा। ठीक है, वैसे ज़्यादातर जो पूछा जाता है वह शारीरिक और मानसिक ही पूछा जाता है। सेवन यूनिट ऊपर चली गई है, यहाँ पर आ चुके हैं बाल्यावस्था में शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक तथा सामाजिक। बाल्यावस्था में भी वही चीज़ है, ठीक है। किशोर अवस्था में हम देख लेते हैं किस प्रकार के टॉपिक आपके निकलेंगे। यहाँ पर आ चुके हैं हम किशोर अवस्था में, वही टॉपिक है सारे में। तो एक बार तो देखो आपको गो थ्रू ये करने ही पड़ेंगे, तीनों में से कोई सा भी आपका आ सकता है एग्जाम में। वैसे जो मोस्टली पूछा जाता है वह किशोर अवस्था और शैशवावस्था के बारे में पूछा जाता है। नाइन नाइन यूनिट पर आ चुके हैं सीखना क्या है, लर्निंग, इसमें सीखने का अर्थ पढ़ना है, ठीक है। और यहाँ पर अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक पढ़ लेना, बस इतना ही यहाँ पर आपके लिए सफिशिएंट रहेगा। बस सीखने का अर्थ, परिभाषाएं ये पढ़ लीजिएगा, यहाँ से शॉर्ट क्वेश्चन आपका निकल सकता है। टेन यूनिट पर आ चुके हैं सीखने के कौन कौन से सिद्धांत हैं। अब यहाँ देख लीजिए, थार्नडाइक का बहुत महत्वपूर्ण है, स्किनर का बहुत महत्वपूर्ण है, आने को इनका भी आ सकता है, लेकिन जो महत्वपूर्ण रहता है वह थार्नडाइक का और स्किनर का ही रहता है। तो थार्नडाइक और स्किनर को आप पढ़ लीजिए। और ये अगर आपको टिपिकल लगता है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, और बहुत चीज़ें हैं यहाँ पर पढ़ने के लिए। पर अभिप्रेरणा पढ़ लीजिए, 99 जरूर बनेगा यहाँ से प्रश्न। अभिप्रेरणा का अर्थ एवं परिभाषा क्या होती है, अभिप्रेरणा, अभिप्रेरणा जैसे प्रेरणा हमें क्या कहाँ से मिलती है, तो इसी प्रकार से अभिप्रेरणा आप किस चीज़ को देखकर प्रेरित होते हैं, किस किस जो भी कोई बात है उससे आप किस प्रकार से अभिप्रेरित होते हैं, वो चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। ठीक है, तो यहाँ पर बस और क्या आप पढ़ सकते हैं। देखिए अंग्रेजी भाषा का शब्द है मोटिवेशन, यानी कि आप आज आजकल आप वीडियो भी देखते हैं, मोटिवेशनल वीडियो देखते हैं, तो जो मोटिवेशनल वीडियो होती हैं उन्हें ही अभिप्रेरित करना, जैसे प्रेरणा तो आप कहीं से भी ले सकते हैं, लेकिन जब आपके अंदर कोई प्रेरणा जगाता है तो वो प्रेरणा क्या होती है, वो अभिप्रेरित करना होता है, यानी कि मोटिवेशनल होता है। तो ये चीज़ें आप पढ़नी है। यहाँ पर हम एक बार और जाना पड़ेगा हमें पीछे। तो यहाँ पर आपको क्या पढ़ना है, अभिप्रेरणा का अर्थ, परिभाषाएँ, अर्थ एवं परिभाषाएँ और इसके प्रकार आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। प्रकृति पढ़ लीजिए, इतना इम्पोर्टेंट नहीं होता है, लेकिन पढ़ लीजिए, हो सकता है आ जाए एग्ज़ाम में, क्योंकि ज़्यादातर जो बनता है प्रकार बनते हैं, तत्व बनते हैं, घटक बनते हैं, यहीं से क्वेश्चन बनते हैं। व्यक्ति भिन्नता आप देख लीजिए, अगर आप करना चाहें तो कर लें, लेकिन मैं इसको स्किप कर रही हूँ। चलिए आगे आ चुके हैं हम। यहाँ पर बुद्धि, बुद्धि का अर्थ बहुत महत्वपूर्ण है, हंड्रेड परसेंट यहाँ से क्वेश्चन जरूर निकलेगा। बुद्धि का अर्थ परिभाषा है, बुद्धि के प्रकार, बुद्धि मापन या परीक्षण का क्या अर्थ है, बस इतना ही आप कर लीजिए, इतना भी आपके लिए सफिशिएंट। चलिए आगे चलते हैं, आगे देखते हैं कौन सी यूनिट है। अब आपकी यूनिट आने वाली है फोर्टीन, ठीक है, फोर्टीन यूनिट पर हम पहुंच चुके हैं। जो यूनिट स्किप हो गई है वो मैंने इसलिए शुरू में ही समझा दी थी सारी यूनिट। बुद्धि के सिद्धांत, बुद्धि के सिद्धांत का महत्व वर्गीकरण कीजिए। द्विकारक सिद्धांत बहुत ही महत्वपूर्ण है, द्विकारक सिद्धांत, ठीक है, इसको जरूर कर लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट में नाइन्टी नाइन जरूर कर लीजिएगा। बहुकारक सिद्धांत बहुत ही इंपॉर्टेंट है, दोनों ही टॉपिक। और बुद्धि के कारक सिद्धांत ये करना चाहे कर लीजिए, लेकिन द्विकारक और बहुकारक जरूर कर लीजिएगा, बहुत ही बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पर हम वैसे ये जो आपका पेपर है काफ़ी टिपिकल सा है, लेकिन ध्यान से इसको पढ़ो ना तो कुछ ज़्यादा ये टिपिकल नहीं है, लेकिन इसमें थोड़ा सा आपको ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। इसमें बिल्कुल माइंड कंसंट्रेट करके आपको पढ़ना पड़ेगा, तभी आपकी ये चीज़ें समझ में आएंगी। और एक बार समझ में आ गई ना तो आपको फिर पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, आप खुद से ही इसको लिख पाओगे। अब जैसे अभी प्रेरणा वाला टॉपिक आया तो मोटिवेशन के बारे में आप खुद से लिख सकते हो, बस थोड़ा उसको वैज्ञानिक तरीके से पढ़ लीजिए, फिर अटैम्प्ट उस तरीके से कीजिए, है ना। बुद्धि का क्या अर्थ है, बुद्धि मापन परीक्षण का अर्थ बताइए, बुद्धि परीक्षण की समानताएं विषमताएं बताइए, है ना, गुण व दोष बताना है। और यहाँ पर बुद्धि परीक्षण का तुलनात्मक अध्ययन आप कर सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं हम आपकी सिक्सटीन यूनिट की तरफ। फिफ्टीन हो चुकी हैं, चलिए सिक्सटीन यूनिट ऊपर चली गई है। अब यहाँ पर हमें वापस आना पड़ रहा है। सर्जनात्मक क्या है, सर्जनात्मक क्या है, क्रिएटिविटी क्या होती है, क्रिएटिविटी सर्जनात्मक का अर्थ है परिभाषा, परिभाषा पढ़ लीजिए, अर्थ आप अपने आप से भी बना सकते हैं। इनकी क्या विशेषताएं होती हैं, जब आप कोई क्रिएटिविटी करते हो तो उसकी क्या क्या उसकी क्वालिटी होगी, ठीक है। इस प्रकार से आपको ये चीज़ें उसमें डालनी है। विशेषताएं सर्जनात्मक, ये आप करना चाहें कर लें, नहीं तो इतना भी आप कर लेंगे तो ये भी आपके लिए सफिशिएंट रहेगा। चलिए आगे चलते हैं सेवनटीन यूनिट की तरफ। बहुत ज़्यादा यूनिट है भाई, ट्वेंटी टू यूनिट। चलिए आगे चलते हैं। इसमें व्यक्तित्व की अवधारणा, इसकी परिभाषाएं कर लीजिए और इसकी ही विशेषताएं और इसके प्रकार भी कर लीजिए। व्यक्तित्व का अर्थ और इसके निर्धारक तत्व भी आप कर सकते हैं, क्योंकि व्यक्तित्व में से और किशोर अवस्था में से प्रश्न हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है। ठीक है, चलिए आ चुके हैं एटीन यूनिट पर। एटीन यूनिट के जो है टॉपिक यहाँ पर हैं, देख लीजिए। कैटल यहाँ से पढ़ना चाहे, कैटल के शील गुण आप पढ़ सकते हो, ठीक है, कैटल भी इम्पोर्टेंट है। नाइनटीन यूनिट ये रही आपकी, इसमें है व्यक्तित्व मापन की प्रविधियाँ कौन कौन सी हैं, व्यक्तित्व की प्रविधियाँ के विकास, वस्तुनिष्ठ, आत्मनिष्ठ, और ये तीन पढ़ लीजिए, बस यही आपके लिए बहुत रहेगा। ट्वेंटी यूनिट पर हम आ चुके हैं। ट्वेंटी यूनिट कवर देख लेते हैं। यहाँ पर वर्णात्मक सांख्यिकी, केंद्रीय प्रवृत्ति मापक बहुत इंपॉर्टेंट है। ये भी सांख्यिकी का क्या अर्थ है, केंद्रीय प्रवृत्ति का अर्थ है परिभाषाएं बताइए, केंद्रीय प्रवृत्ति के माप उद्देश्य एवं कार्य बताइए। फिर इसके बाद मध्यिका का शॉर्ट क्वेश्चन आपका बन सकता है, ठीक है। समांतर माध्य भी आप पढ़ लीजिए, यहाँ से शॉर्ट क्वेश्चन ज़्यादा आपके निकलेंगे। फिर आ चुके हैं हम, कितनी यूनिट थी हमने ऊपर देखा था, ट्वेंटी टू थी ना। चलिए हम आ चुके हैं, आपकी बहुत लेंथी यूनिट है ये वाली आपकी। ट्वेंटी यूनिट पर हमने ख़त्म किया था, ट्वेंटी ट्वेंटी वन कहाँ रह गई भाई, ये रही ट्वेंटी वन विचरणशीलता का मापक। तो इसमें आपको क्या क्या पढ़ना है देख लेते हैं। एक तो आप अपकिरण की मापें पढ़ लीजिए, अपकिरण के उद्देश्य महत्व पढ़ लीजिए, और चतुर्थक विचलन या अर्ध अंतर चतुर्थक विस्तार बहुत इंपॉर्टेंट है, पढ़ लीजिए। यहाँ से क्वेश्चंस आपका बनेगा ही बनेगा। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पर शॉर्ट लॉन्ग भाई टॉपिक तैयार कर लीजिए, किसी भी तरह से क्वेश्चन बने, चाहे शॉर्ट बने चाहे लॉन्ग बने, आपको तो अटैम्प्ट करना है ना। सहसंबंध, अर्थ प्रकार, क्रमांतर, सहसंबंध गुणांक, तो ये भी इम्पोर्टेंट है आपके लिए। सहसंबंध का अर्थ है परिभाषा बताइए, सहसंबंध का महत्व बताइए, सहसंबंध के प्रकार बताइए, और बस इतना ही यहाँ बहुत रहेगा आपके लिए, ठीक है। बस इतना ही बहुत है। ट्वेंटी टू यूनिट थी, आ चुके हैं हम ट्वेंटी टू तक। तो बने रहिए हिंदी मिरर के साथ, शेयर करना ना भूलें, क्योंकि आप शेयर करते हैं तो कहीं ना कहीं किसी क्या करते हैं। और हिंदी मिरर को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकन हिट नहीं किया तो कर दीजिए, क्योंकि आप हिंदी परिवार का हिस्सा बनेंगे तभी आगे तक आप तक नोटिफिकेशन पहुंच पाएंगे।